न्यद्र करिया महत जहने सब्सक्राइब आज्यों में लोड़ी इस था में। आफजलिहिम वखातमिन नबीन मुहम्मदिन अमीन वाला आलिही वास्थाबिही ज्माइन अमा बाद वाओद बिल्लाह मिन श्यतानि र्रजीम बिस्मि ल्लाहि र्रह्मानि र्रहीम वामा मा यन्फ़ अन्नास व्यम्कुतु फिल अर्द सदक अल्लाहु र्रजीम अल्लाहुम्म सल्य अला सेयदिना वमवलाना मुहम्मदिन वाला आली सेयदिना मुहम्मदिन वबारिक वसल्लिम मुझरूगो और दीनी भाईयो पुरानी करीम की इस आयत में अल्लाह रिशाद फर्माते हैं वाँमा मा यन्फाउन नास व्यम्कुसु फिल अर्ब जो भी इनसानों की नफारसानी का काम करता है इनसानों के फाईदे का काम करता है अग्ताला शानु फर्माते हैं कि हम उसको जमा देते हैं जमीन में जमा देते हैं मजबूत कर देते हैं दीन इसलाम ये दीन फितरत है और इसलाम ने इनसानों को अच्छे अखलाक की तालीम दी खुश अखलाकी हुदूर पाक सलल्लाहु आलेही वसल्म भी बेहतरीन अखलाक लेकर गुनिया में तश्रीख लाये आप पुरान करीम से पूछिए के नबी करीम सलल्लाहु आलेही वसल्म के अखलाक कैसे थे तो जवाब मिलेगा वाइनक ला अला कुलुक नाजीम ए मेरे महबूब आप हुसन अखलाक के बहतरीन रुतबे पर हो आला मरतबे पर हो आला मकाम पर हो जिस तरह से दरफ ये अपने फल से पहचाना जाता है इंसान अपने अखलाक से पहचाना जाता है खुश अखलाकी एमान लाने के बाद बहतरीन चीज़ है जो किसी इनसान को मिली हो कहते हैं ना का फेस के उपर स्माइल इनसान के चेहरे के उपर भी वो खुशी के आथार हो मुस्कुराता चेहरा हो और उसके अखलाक भी वेसे ही है मिसाल के तोर पर अगर कोई आदमी हमसे किसी जगा का पता पूछे तो उसको अच्छी तरह से जवाब दिया जाए या तो अगर मालुम हो तो बताए जाए के फुला जगा ये इसका पता एडरेस ये है और ना हो तो माफी के भई माप कीजिए मुझे पता नहीं है उसके अलावा दूसरे कोई अलफाज मत कहिए के मैं तेरे बाप का नोकर हूँ कि तो मुझे पूछने के लिए आए जा किसी और से जाकर पूछने ये बच अखलाक नहीं है इनसान के अंदर अच्छे अखलाक होने चाहिए खुश अखलाकी होनी चाहिए हम अपने आपको मुसल्मान कहते हैं थोड़ी देर के लिए जारा सोचिए कि हम मुसल्मान है क्या हमारी आँखे मुसल्मान है अगर ये आँखे मुसल्मान है तो आज के बाद ये किसी गेर महरम की तरफ नहीं उठेगी किसी अजनबी औरत की तरफ नहीं उठेगी हमारी ये जबान मुसल्मान है अगर ये मुसल्मान है तो आज के बाद इस जबान से कोई गीबत की बात नहीं निकलेगी जूट की बात नहीं निकलेगी वादा खिराफी नहीं करेगी क्या हमारा दिल मुसल्मान है अगर ये दिल मुसल्मान है तो आज के बाद ये गुनाहों के मनसुबे नहीं बनाएगा क्या हमारे हाद पेर मुसल्मान है अगर ये मुसल्मान है तो आज के बाद ये चल कर किसी गुनाह के काम के लिए नहीं जाएंगे किसी की इज़त के उपर नहीं उठेंगे किसे कहते हैं, मुसल्माने मुसल्मान स dirig लेबल नहीं होता है बलकि इंसान सर के बाल से पेर के नाखुन तक सरापा मुसल्मान होना चाहिए जो हुझृर पाक सल लिल्लाह ओलियुथ विस्च हो थे सहाब एकराम को करके बता दिये मुसल्मान किसको कहते हैं? حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ بتایا دین किसको कहते वरमाया अद्दीन नसीहा दीन खेरखाही का नाम है दीन किसका नामे खेरखाही का बिलकि यूं कहिए कि दीन ही खेरखाही है इसलिए कि जो खेरखा होगा वो दीनदार होगा जिस इनसान में खेरखाही होगी उसमें दीनदारी होगी और जिसमें दीनदारी होगी उसमें खेरखाही होगी बदखाही इनसान कभी दीनदार नहीं हो सकता और दीनदार इनसान कभी बदखाही हो सकता खेरखाही अनलाह को किदनी पसंद है قرآن करीम में हदरतِ سुलیمان علیہ السلام के वाकिये को जिख्र किया कि हदरत सुलیمان علیہ السلام में एक मरतबा रास्ते से तशरीफ ले जा रहे लशकर के साथ अब जिस रास्ते से गुजर रहे थे वहां चूटियों के बिल हुआ करते थे चूटिया तो एक चूटियों ने ये महसूस किया कि हदरत सुलیمان علیہ السلام इस रास्ते से गुजर रहे है तो कहीं बेखबरी के अंदर ये चूटियों को रौन न दे और सब चूटियों कहीं हलाक न हो जाए इसलिए उसने बाकी चूटियों को इंफर्म किया खबर दी आगाह किया वो चूटि केहने लगी बाकी चूटियों से कि तुम जल्दी से अपने बिल में चली जाओ अपने मकानों में चली जाओ इसलिए के सुलिमान अलिएसलाम का लशकर आ रहा है कहीं बेखबरी में वो तुमें बैर से रौन न दे कुचल न दे ल्लह ताला को इस चूटि की यादा और इसकी खेरखाही कितनी पसंद आई कि इसका जिकर पुरान करीम में किया और ये कुरान करीम में या आएक कियामत तक रहेगे बलके इस सुरत का नाम ही सुरत नम्ल रख दिया तो जब एक छोटी से अल्ला की मखलूप को उसकी खेरखाही अल्ला को इतनी पसंद है तो एक इनसान दूसरे इनसान से खेरखाही करेगा एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान से खेरखाही करेगा तो ये अल्ला को कितनी पसंद आएगी ये ती देखिए हमारे मौाशरे में हमारे रहन सहन में हम एक दूसरे से लेंडिन करते हैं मामलाई करते हैं तीजारत करते हैं तो अखलाग कैसे होने चाहिए एक स्छाभी गुज़ुरे हैं हदरत جلی줄 अबडला बजली रसे आला हूं वो फर्माते हैं कि मैंने हुजूर इपाक ﷺ के हाथ पर बैच की कि मैं हर इनसान के साथ खेर खाहि करूँрист भलायी करूँगרא उसको फाइदा पहुंचाओंगा उसको दोका नहीं दोंगा उसको नुक्सान नहीं पहुंचाओंगा अब उनको घोड़ा खरीदना था उस जमाने की बहतरीन सवाली घोड़ा हुआ कर तो उनको घोड़ा खरीदना था मारकिट में गए, मंडी में जहां मारकिट लगती है, जानवर फरुक्त होते हैं, बाजार लगता है जहां घोड़े बेचे जाते थे हضرت जरीन इपने अब्दिल्ला बजली रदी अलाहु ताला नहों वहां बाजार में गए एक घुड़ा पसंद आया आपने उसके मालिक से डील की भाउताव किया कि भाई ये कितने का है तो उसका मालिक जो था वो कहने लगा कि इसकी प्राइज तीम सो दीना रहे हضرت जरीन इपने अब्दिल्ला बजली रदी अलाहु ताला नहीं उस घोड़े को अच्छी तरह से देखा उपर से नीचे तरह और उसके बाद फर्माने लगे उस बेशने वाले से मालिक से कि तुम्हारे घोड़े की सही कीमत का तुम्हें अंदाज नहीं है ये 300 जीनार का नहीं है बलके इसकी कीमत इससे ज्यादा है ये कौन कह रहा है लेने वाला खरीदने वाला बेशने वाले से कह रहा है कि तेरा घोड़ा 300 जीनार से ज्यादा का है इसकी प्राइज तो वो कहने लगे ठीक है फिर आप उसकी प्राइज मुझे चारसो दीनार दे दो अधरत जली रिपने अब्दिल्ला बजली रदी अलाहु तारानों ने फर्माएं कि नहीं इसकी वेलियों इससे भी ज्यादा है वो कहने लगे ठीक है पानसो दीनार दे दो आपने फर्माएं कि नहीं इसकी कीमत और भी ज्यादा है ताकि ठीक है छेससो दीनार दे दो फर्माएं कि नहीं इससे भी ज्यादा है ताकि तो साथसो दीनार दे दो तो देखिए जो बंदा तीनसो दीनार में गोड़ा फरोग कर रहा था حضرت جلیل ابن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ 800 दीनार दे कर वो गोड़ा उन से खरीदा कि तेरे जानवर की सही कीमत गोड़े की सही कीमत का अंदाज़ा तुझे नहीं है मैं एक मुसल्मान हो और तुझे दोका देना नहीं चाहता हूँ इसकी जो कीमत बनती है वो मैं तुझे दूँगा आपने 800 दीनार में वो गोड़ा खरीदा ये कोई ऐसा दुनिया में बिजनिसमेंट ये कोई ऐसा खरीदने वाला आज कल हमारी मार्किट का हाल ये है कश्टमर चाहता है कि मैं बगेर पैसे दिये हुए चीज उठा लो और भुकांदार चाहता है कि मैं बगेर कोई चीज दिये हुए उससे पैसे निकाल लो दोनों तरफ नियक किया है ये हमारी मार्किट का हाल है और साहब अकराम का हाल किया है कि वो कितने खेरका है कि सामने वाला 300 में बेच रहा है आप उसको आट सो दे रहे है लोग दीवाने समझते हैं कि इतने भी खेरका कोई हो सकता है जंगे यर्मुक में एक साहब जो है आखरी वक्त है प्यास लगी हुए सब्त गर्मी है दुनिया से आखरी वक्त है जबान पर अलाटश अलाटश यानि पानी पानी उनके चचाजाद भाई उनके पास मश्की जाथा पानी गा वो लेकर उनके पास पहुँचे पिलाने के लिए जैसे ही उनके पास पहुँचे कि उनके पडोस से दूसरी तरफ से आवाज आई अलाटश ने पियास लगी है तो ये जो सहाब थे जो खुद प्यासे है दुनिया से आखरी वक्त है उन्होंने इशारा किया कि पहले इनको पिलाओ वहां से वो दूसरे की तरफ गए वो दूसरे के पास पहुंचे तो तीसरे तरफ से आवाज आई अल अतर प्यास लगी है वो दूसरे सहाबी ने तीसरे सहाब की तरफ इशारा किया कि पहले उनको फिलाई वो उनको फिलाने के लिए जैसे पहुंचे जैसे पहुंचे कि वो फौत हो चुकी वफात हो गए वहां से पलट कर दूसरे के पास आए इनकी भी वफात हो गए पलटकर फिर अपने चचाजाच भाई के पास आए यहाँ आए तो इनकी भी रूफ परवाज हो ले तो देखिए कि कितनी खैर खाई दुनिया से आखरी वक्त है और उसमें प्यास कैसी लगती लेकिन अपनी प्यास की फिक्र नहीं की अपने भाई की प्यास का ख्याल रखा अपनी जाच पर दूसरे को तरजी यह होता है सही माने में मुसल्मान और इसकी तालिम हुदूर इपाक सल्ले लाह लिए वसल्म ने हमें लिए खाजा अबुलहसन नूरी रहमतुल्लाही अले एक बज़र्ग बज़रे हैं उसने ऐलान कर दिया के फुला वक्त में इन सब को में कतल कर दूँगा उनको एक जगा के ओपर बुलाया वहां सब को लाइन में खड़ा किया क्यूं में आ जाओ जब बादशा है उसने देखा के क्यूं में सब से आगे खाज़ा अबुलहसन नूरी रहमतुल्लाही अले खड़े है बादशा को अंदर से उनसे थोड़ी महबत थी अकीदत थी तो बादशा चाहता था कि इनकी जगा किसे और को बुला कर कतल कर दूँ और बाकी को डरा धमका कर उनको माफ कर दूँ लेकिन यहां पहली पॉजिशन पर पहले नंबर पर तो यह खड़े हैं इनको तो कतल नहीं करना है तो क्या तदबीर की जाए तो बादशा ने यह तदबीर की उनसे कहा कि यह जगा ठीक नहीं है वहां दूसरी जगा उनको लेकर आजाओ यह इसलिए कहा कि दूसरी जगा जाएंगे तो यह अबुलहसन नूरी जो आगे खड़े हैं वो बीश में या पीशे चले जाएंगे दूसरी जगा उनको बुलाया तो दूसरी जगा पर भी अबुलहसन नूरी रहमत अलाह यह आगे खड़े होगे पहले नमबर पर बादशा ने देखा कि फिर ये पहले नमबर पर खड़े हो गए ताकि ये जगा भी ठीक नहीं है उस जगा पर लेकर आए तीसरी जगा पर लेकर गए वहां भी वो पहले नमबर पर खड़े हो गए तो बादशाय ने उनको बुला कर पूछा कि भई मैं किसी तद्बीर से तुम्हें बचाना चाहता हूँ और तुम बार बार आकर पहले नंबर पर खड़े होते हो या जान बुझ कर करते हो या इत्तिफाकन है तो देखिए कितना बेहतरी इन जवाब दिये फरमाएं कि मैं जान बुझ कर पहले नंबर पर खड़ा होता हूँ ताकि क्यों तो फरमाएं कि इसलिए कि जितनी देर जलाद मुझे कतल करने में लगाएगा मेरे बाकी साथियों को उतनी देर सांस लेने का मौका कुलेगा उनको इतनी जिन्देगी ज्यादा मिलेगी है कोई ऐसा दीवाना जो अपनी जान की परवाना करे और दूसरों की जान बचाए यहां तो हर बंदे को अपनी जान की फिकर है कि मेरी जान में कैसे बचा लो आज दुनिया में फलस्कीन के हालाद देखी जानके लाले पड़े हैं हम यहां इत्मिनान से बैटे हैं सोचते हैं कि हमारे उपर तो हालाद नहीं हैं हम तो अमन में हैं इत्मिनान में हैं उन बेचारों के उपर क्या गुजरती होगी क्या बीट्ती होगी, वह जानते हैं इसलिए कम अर कम उनके लिए दौएं करें ल्लासे दौआ माँगे जो अलला यह हालात वहां लासकता है वो यहां लासकता है इसलिए उनके लिए दौढ़ाओं का इस्देमा में के लिए तो बतला ही रहा था कि एक मुसल्मान को दूसरे मुसल्मान के साथ सरापा खैर खा होना चाहिए कि किसी का नुकसान नहो किसी के साथ धोका नहो इमाम आजम अबु हनीफा रह्मतुल्लाहियले जिनके हम लोग मुकल्लिद है इमाम आजम अबु हनीफा रह्मतुल्लाहियले कि तिजारत भी थी कपड़े का कारोबार था एक औरत आपके दुकान पर कपड़ा फरोग करने के लिए कपड़ा बेशने के लिए आई उस जमाने में दुकान के उपर सिर्फ सेल नहीं होता था बेशना नहीं होता था बलके चीजे बेशी भी जाती थी और समने वाले से खरीदी भी जाती तो आपकी कपड़े की दुकान थी कपड़े बेचे भी जाते थे और अगर कोई बंदा कपड़ा बेचने के लिए आता था तो कपड़ा उस inhalated के लिए थे एक औरत बेचने के लिए आए तो पूछा कि ये कपड़ा कितने का है बेशना है वो खातुन कहने लगी कि इतने में मुझे बेशना है तो इमाम साब ने उससे कहा कि तुझे कपड़े की कीमत का पता नहीं है एक काम कर तो अपने महरम मर्द को लेकर आई वो घर गई अपने शोहर को लेकर आई इमाम साथ के पास उनसे पूछा कि बैई ये कपड़ा कितने में बेशना है तो हस्बन वाइफ मियावी भी आपस में मश्वरा करने लगे कि बैई हम जरूरत मन हैं पैसे की सब्स जरूरत है इसलिए हम थोड़ी सस्ती कीमत में हलके दाम में इसको फरुक्ष कर देते हैं तो शोहर ने भी यही जवाब दिया कि इतने में मुझे ये कपड़ा बेशना है इमाम साब ने फरमाया कि बैई ये तो बहुत सस्ता कपड़ा है इसकी कीमत तो इससे ज्यादा है क्यूंकि मैं कपड़े का ताजिर हूँ मुझे वैल्यू मालूम है इसकी तो उसने का कि ठीक है हदरत हम पहले सौ दिरहम में बेशने वाले हैं आप कीमत ज्यादा करके देड़ सो दिरहम देदेगे तो ये खरीदने वाला कहता है बेशने वाले से इमाम साब ने फरमाया कि नहीं इसकी वैल्यू इससे भी ज्यादा है तो आपके ठीक है तो दो सो दिरहम देदो ताके नहीं इससे भी ज्यादा है दाइससो देदो इमाम साब ने फरमाया कि तेरे कपड़े की सही वेलियो और कीमत का तुझे अंदाजा नहीं सो दिरहम में कपड़ा बेशने वाले को आपने तीन सो दिरहम दिया और उससे वो कपड़ा खरीदा और फरमाएं कि मेरी नियत साफ है मैंने तुझे धोका नहीं दिया जितनी खेर खाही हो सकी थी मैंने यह उस जमाने की मार्किट और बिजनेस और तिजारत थी अल्लाह ताला बर्चते भी वैसी देते थी एक मरतबा आप दुकान से असर से पहले तश्रीफ लाए इमाम आजम अबु हनीफा राहमतुल्लाहियो रास्ते में एक बड़े मिया मिले पुशा कि इमाम साब कहां चल दिये ताकि अब घर जाता हूँ दुकान बंद कर दी उसे क्यों बंद कर दी रोजाना तो आप मगरिट के वक्त बंद करते हो आज जोहर के बाद बंद कर दी तो देखिए क्या जवाब दिया इमाम साब ने फरमाया कि आज आस्मान के उपर बादल है जिसकी वज़े से कपड़े की पहचान और उसकी कॉलेटी के अंदर जहक को पहचानने में धोका लग सकता है सही कॉलेटी का पता नहीं चल सकता अंधेरी की वज़े से वो लाइट का जमाना नहीं था चिराक का जमाना था ताकि अंदेरी की वज़े से जो आएगा कश्टमर उसको सही अंदाज़ा नहीं होगा इसकी कॉलेटी का इसलिए वो कम कीमत वाले कपड़े को ज्यादा कीमत वाला समझ कर खरीद न ले उसे कहीं दोकाना हो जाए इसलिए आज मैंने जोहर के बाद दुकान बढ़ करें हम तो चाहते हैं कि अच्छा अंदेरा हो जाए माल लिग जाए सस्ती कीमत वाला कोई ज्यादा पैसे दे गए या तो घर जाकर घर वालों को भी आज तो तुमारे लिए टेक अवे खिला देता हो क्या हुआ अज तो प्रॉफिट हो गया स्कम कीमत वाला ज्यादा कीमत में मैंने बेज दिया नफे का सौधा कर लिया लेकिन वो हजरात किसी का नुक्सान नहीं करते थे वो खेरखाही का दौर था एक पाई एक पैसे एक रुपिय एक पाउन का किसी का नुक्सान नहीं करते अपना नुक्सान हो जाए लेकिन सामने वाले का नुक्सान नहीं हमें हर चीज में अपना हक चाहिए है हिस्सा चाहिए और सहाबाई कराम के मिजाज देखिए हम लोग हक लेने के लिए लड़ते हैं कि भई मुझे मेरा हक चाहिए और वो लोग हक देने के लिए लड़ते थे हदरत उमर अधियल्लाहु ताला नहों का जमाना है अदालत में एक मुकद्दमा आया मुकद्दमा ये आया कि एक सहाप ने जमीन बेची अपनी जमीन बेच दी दूसरे सहाप ने वो जमीन खरी दी बेचने वाला बेच कर फारिग हो गया अब जिसने खरी दी थी उसने उस जमीन को जोतना शुरू किया उसमें हल चलाए काश्तकारी करनी थी खेती बारी करनी थी हल चलाए उसमे तो उसने जिस जगा के उपर हल चलाए अंदर से सौना चान्दी और खजाना निकला जमीन के अंदर से अगर ये मिल जाता हो तो फिर किसमत चमक गई चुपके चुपके आदमी घर ले जाता है लेकिन वो खेर खाते दिन्दार लोग थे वो सोचने लगे कि ये जमीन तो मैंने फुना से खरी दी है मैंने जमीन के पैसे दी है इस खजाने के पैसे तो मैंने दी है इसलिए इस पर मेरा हक नहीं है वो तो इस जमीन के मालिक का हक नहीं ये कहेंगर वो पूरा खजाना उठा कर उनके पास लेकर और कहा कि मैंने जो जमीन खरीदी थी अंदर से ये फजाना निकला ये दफीना निकला ये आपका है हमारे पास कोई ऐसा आजाए लेकर हम उसका शुक्रिया आदा करेंगे आप बैस ये खाना खा कर जाएए कितना वेलकम करेंगे उसको कितनी हिज़त देंगे ये बड़ा इमानदार बंदा निकला तू तो तूने मुझे इतनी बड़ी कीज लाकर दे दी उसका शुक्रिया आदा करेंगे लेकिन वो साब कहने लगे कि नहीं मैंने तो जमीन बेच दी थी तुम्हें अब जमीन बेच दी तो अंदर में से जो भी निकलेगा वो तुम्हारा हो जाएगा अब ये देने के लिए तैयार है लेकिन वो लेने के लिए तैयार नहीं यहां तक कि मुकद्दमा पहुँचा अदालत में उस वक्त हदरत काब रदी ल्लाह ताला नहूं काजी थे फैसला करने वाले उनकी कौर्ट में ये मुकद्दमा पहुचा कि भई ये जमीन में से सौना निकला है उन्होंने जमीन बेची है फुलाने खरीदी है अब खरीदने वाला कहता है कि मेरा नहीं है जमीन के मालिक का है जमीन का मालिक कहता है कि मैं इसका हकदार नहीं हूँ मैंने जमीन बेच ली थी अब क्या किया जाए दोनों मना करते हैं ये कहता है कि मैं नहीं लूँगा और वो कहते है कि मैं नहीं लूँगा अब इसका फैसला करना है मुकद्दमा है पेशिदा है फैसला भी कैसे फैसला किया जाए तो अल्लह ताला ने सहाब एकराम को सोच भी बड़ी दी थी अल्लह की तरफ से उनको वो सोच मिली थी कि वो शरीयत और सुन्नक की रोशनी में सही तोर पर फैसला करें ऐसा नहीं है कि आधा आधा तक्सिब कर दो आधा तुम ले लो आधा तुम ले लो ये सही फैसला नहीं होता है तो फिर हदरत काब रदी अल्लह ताला नहोंने उस जमीन वाले से पूछा कि भई तुम्हारी अवलाद है तो उसने का कि हाँ मेरा एक जवान बेटा है जिन्होंने जमीन खरी दी थे उनसे पूछा तुम्हारी कोई अवलाद है उन्होंने का कि हाँ मेरी जवान बेटी है तो दो कि मसला हल हो गया फैसला हो गया दोनों का निकाह कर दो और निकाह के बाद मिया बीवी को ये खजाना दे भी तो दोनों के हिस्से में पहुँच गएगा इधर वाले के मिं और इधर वाले के मिं उसी अदालत के अंदर निकाह करवाया गया और वो खजाने का मालिक उनको बना लिए खुलमा ने लिखा है कि आज हमारे सारे जगड़े हक लेने के लिए है कि मुझे बाप की प्रॉपर्टी में से हिस्सा चाहिए मुझे फुला की प्रॉपर्टी में से हिस्सा चाहिए एक कहता है कि मैं अपना हक लेकर रहूंगा दूसरा कहता है कि खुन का आखरी कत्रा बहा दूँगा लेकिन तुझे हिस्सा नहीं दूगा सारे जगडे लेने देने के उपर है अगर हर बंदा दूसरे को हक देने वाला बन जाए लेने वाला नहीं हर बंदा दूसरे को हक देने वाला बन जाए मौाशरे से साद जगडे खतम हो जाए आज जगडे लेने की वज़े से है हक लेने की वज़े से वो कहता है कि मेरा हक मुझे चाहिए वो कहती है कि मेरा हक मुझे चाहिए हाँ भै शरीयत ने जिसका जो हक रखा है जो बनता है वो उसे जरूर मिलेगा लेकिन नाहक किसी का हिस्सा दबाना और बाप की प्रॉपर्टी में से जबरन लेना जबरदस्ती करके कि नहीं मुझे तो बाप की फुला मिलती ये चाहिए ये घर जो है वो तो मैं ही लोगा अबा का अबा की निशानी है जेते हैं कि भई इसकी कीमत दे दो फिर तो कीमत भी खीच खीच के देता है चलती हे दो लाग पाउण तो देता है एक लाग पाउण के एक लाग दूंगा मैं तो कबजर मेरा है रहता में हूं इस पर ये नाहक कबजרה हुआ ये नाजाईस स्वदा हुआ उसके लिए जाईस नहीं है हलाल नहीं इसलिए हर चीज़ में शरीयत और सुन्नत के इतिबा करे पुरान करीम की इस आयत में अल्ला यही सबक देते है वाँमा मा यन्फाउ नास फयमकुसू फिलर्द के जो भी इनसानों की बलाई का काम करेगा खैरखाही का काम करेगा नफारसानी का काम करेगा दूसरों को फाइदा पहुँचाने का काम करेगा अल्ला फर्माते हैं कि हम उनको जमीन में मजबूती से जमा देते हैं उनके कदम जमा देते हैं ल्ला करे कि हमें भी इस आयत पर अमल की तौफीक हो जाए दूसरे इंसानों की खेर खाही का दूसरों का दुख दूसरों का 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 दूस وَنَعُوذُ بِكَ مِنْ سَخَطِكَ وَغَضَبِكَ وَالْنَّارِ या اللَّهُ يَا رَحْمَان يَا رَحِيمُ يَا كَرِيم يَا عزیزُ يَا غَفَّات يَا ذَلْجَلَالِ وَالْإِقْرَامِ ऐ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمارے خطاؤں سے در گزر فرما دے اے اللہ صحیح معنے میں خیر خوابندہ ہمیں بنا دے آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اخلاق ہمیں بتائے اور جس اخلاق کی ہمیں تعلیم دی پیارے اللہ وہ سارے اخلاق وہ ساری خوبیاں وہ ساری صیفات ہمارے اندر ڈال دیجئے برائی کو ہمارے اندر سے نکال دیجئے بد اخلاقی سے ہماری حفاظت فرمائیے بد زبانی اور بد کلامی سے ہماری حفاظت فرمائیے اے اللہ سر کے بالوں سے پیر کے ناخن تک سرابہ مسلمان بنا دے صیفات حمیدہ سے متصف فرما دے اے اللہ ہم چاہے یا نہ چاہے ہم سے دین کا کام لے لے تیرے دین کا کام لے لے اے اللہ ہمیں محروم نہ فرما ہمیں محروم نہ فرما اے اللہ دین ہماری نسلوں میں زندہ فرما ہماری نسلوں کی ہدایتوں کے فیصلے فرما ہماری اہل و عیال کو اے اللہ ہماری آنکھوں کی تھندک بنا سو فیصد گھروں میں دین زندہ فرما اے اللہ دین کی سر بلندی کے فیصلے فرما फलस्तीन के मजलूम मुसल्मानों की नुसरत और मदद फर्मा हिमायद फर्मा ऐ लाह वो दिन रात कैसे गुजारते होंगे ना सर पर च्छत हैं ऐ लाह ना सोने के लिए कोई बिस्तर है ना खाने पीने की कोई चीज है ना पहनने उड़ने के लिए कपड़े है ऐ लाह बेसहारा जिन्दगी है इलाह लालमीन उनका हामी और नासिर बन जा ऐ लाह गैबे नुसरत फर्मा दे गैबे मदद शामिले हाल फर्मा हिम्बत और होसले अता फर्मा उनको आफियत अता फर्मा इस्जत वाली जिन्दगी अता फर्मा ए लाह उनकी इस्जत और नामूस की हिफादत फर्मा ए लाह पूरे आलम के मुसल्मानों की जान माल इस्जत आबरू इमान और यकीन की हिफादत फर्मा परेशान हालों की परेशानिया दूर फर्मा हाजतمندوں की जरूरते पूरी फर्मा बिमारों को शिफा अता फर्मा कर्जों के बोज में डूबे हुए हैं उससे निकलने की सबील शकले पैदा फर्मा दुनिया से इमान पर जाने वालों को ए ल्ला जन्नत अल्फिर्दोस नसीब फर्मा हमारे ओलिदेन की मछ्टिर्द फर्मा ए ल्ला दुनिया से पर्दा फर्मा गया है उनकी कबर पर नूर बरसा उनके दरजात बलं फर्मा आला इल्लिय eyeshadow में बहत्रीन जगा इता फर्मा अगर ए ल्ला बकेद फ़िञात है उनकी अम्र में बरकत अता फर्मा उन्हें सीहत अफियत अता फर्मा एल्ला उनकी खिद्मत का जजबा अता फर्मा उनकी नेक दुआएं लेने वाला बना एल्ला उनकी गदरदानी अता फर्मा वालिदें की बेद्बी नाकदरी से हमारी हिफादत फर्मा आल्लाव दीन के लिए हम सब को उनाप को आई अपार, खार कर जिये हमतें हो के लिए को क्यच्रा करते के लिए रूत ने सस्षिर ए फिरभे से लिकनाओ. दुश्मनिया बढ़ चुकी है ऐ आल्ला सारी नफरते दुश्मनिया खत्म फर्मा हमें आपस में एक और नेक बना इत्धाद और इत्फाक पैदा फर्मा दीन की निस्बत पर जमा होना कबूल फर्मा ऐ आल्ला जो बात कही सुनी गई अमल का जजबा अता फर्मा ऐ आल्ला नाम ए आमाल में नेकी का जरीया बना हम सब की आखिरत में नजात का जरीया बना ऐ आल्ला हम सब की जिन्दगी में इनकलाब का जरीया बना ऐ आल्ला हमें सरापा खेर बना दे एल्ला नमाज रोजे वाले अबादत आसान फर्मा रमजान के हर अमल को हमारे लिए आसान फर्मा सहरी में उठना आसान फर्मा तहजद का पढ़ना आसान फर्मा राहِ खुदा में खर्श करना आसान फर्मा एल्ला अल्ला उल्माई कराम की महनते कबूल फर्मा एल्ला उनकी उम्रों में बरकत अता फर्मा मदारी से दीनिया मकातिब इसलामिया की हिफादत फर्मा एल्ला मसाजिदों की हिफादत फर्मा एल्ला मराकिजों की हिफादत फर्मा हनकाहों की हिफादत फर्मा एल्ला दावत और तबलीग की निस्बत से दुनिया भर में चलने फिरने वालों की हिफादत फर्मा सब की नुसरत और मदद फर्मा ए ल्लाह जो मांगा वो भी अता फर्मा दे ना मांग सके बगएर मांगे इस से बेहतर उबढ़कर अता फर्मा दुआ अपने फजल करम हभीब पाक सल्लाह अलियु वसल्म के सदके तुफेल कबूल मन्जूर फर्मा रब्बना तकबल मिनना इनका अंता स्समी अलाइम वतुब अलियना इनका अंता तव्वाब रर्हीम वसल्लाह अलान नभी अल्करीम अमीन बिरह्मतिका या अरहमर रख